कि हमारे कल्चर हमारे ट्रेडिशन की कितनी वैल्यू है।
हमारी क्लासिकल जो ट्रेडिशनल डांसेस है, जो ट्रेडिशनल कल्चर है।
और आइए आपको सीधा ले चलते हैं दिल्ली स्थित बीजेपी मुख्यालय, जहाँ meenakshi lekhi प्रेस वार्ता को संबोधित कर रही हैं।
भतीजा साथ हो लिए और बाकी लोग भी साथ हो लिए। दिल्ली के अंदर जो सात की पार्टी थी वो तीन पे उतर गई, तीन पे संभल गई और उत्तर प्रदेश में सत्रह से गुजारा चल रहा है। तो और उत्तर प्रदेश के जो नतीजे हैं उसमें भी पता चला कि इस गठबंधन के बाद भी जो लड़के लड़के इकट्ठे हो गए थे उसका नतीजा क्या हुआ और बुआ भतीजे का नतीजा क्या हुआ। मैं आपको एक आंकड़ा पेश करना चाहती हूँ। 2019 के लोकसभा चुनाव के अंदर दिल्ली में अकेले भाजपा को छप्पन दशमलव आठ छह प्रतिशत यानी तकरीबन सत्तावन प्रतिशत का वोट शेयर मिला था। कांग्रेस को बाईस दशमलव पांच एक और आम आदमी पार्टी को अठारह दशमलव ग्यारह। तो जैसा मैंने पहले कहा था कि राजनीति जो है वो मैथमेटिक्स नहीं है, वो गणित नहीं है, वो केमिस्ट्री है। और साथ लोगों का तब मिलता है जब आपने लोगों के बीच काम किया हो। और वो जो केमिस्ट्री है भ्रष्टाचारियों की, वो अलग केमिस्ट्री होती है और सेवादारों की केमिस्ट्री अलग होती है। तो सेवादारों के आगे भ्रष्टाचारियों की केमिस्ट्री तो चलने नहीं वाली, और भ्रष्टाचारी जो शक्तियां हैं वो भ्रष्टाचारियों के साथ ही रहेंगी, ऐसा भी हम मानते हैं। और जो आपको 2013 से 19 तक का इतिहास है उसके माध्यम से भी मैंने आपको बताया है। और अगर आप दूसरा मत प्रतिशत देखें तो उसमें आपको पता चलेगा कि आम आदमी पार्टी को दिल्ली के चुनाव में इतना मिला था, मतलब यानी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को अगर मिला भी दिया जाए तो चालीस दशमलव छह दो का हिस्सा उनका आता है। गुजरात की अगर हम बात कर लें तो 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा को गुजरात में बासठ दशमलव दो एक प्रतिशत वोट मिले थे, 62% से ऊपर। 2019 में भाजपा को हरियाणा में अट्ठावन दशमलव जीरो दो प्रतिशत वोट मिले थे और गोवा में भाजपा को इक्यावन दशमलव एक नौ प्रतिशत वोट मिले थे और चंडीगढ़ में भी भाजपा को पचास दशमलव छह चार प्रतिशत वोट मिले थे। तो मैथमेटिक्स भी फेल कर रहा है, केमिस्ट्री तो फेल है ही, लेकिन जो केमिस्ट्री है वो भ्रष्टाचारियों की केमिस्ट्री है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि 2024 सीटों में भाजपा को 2019 के चुनाव में 50% से अधिक वोट मिले हैं। और इस बार जो काम हुआ है 5 साल में, तो ये मत प्रतिशत बढ़ने ही वाला है। और आपको पता चलेगा देखते देखते कि इस गठबंधन का कोई सिर पैर नहीं है, लेकिन हाँ एक मकसद जरूर है, <clears throat> दोनों पार्टियां जानती हैं कि चुनाव हार रही हैं, तो अब चुनाव हारने के वक्त वो अपना ठीकरा किसके सिर पर फोड़े, इसलिए ये गठबंधन किया है कि भैया वोट शिफ्ट नहीं हुआ इसलिए हार गए। एक दूसरे के सिर पे ठीकरा फोड़ने के लिए ये गठबंधन की घोषणा। और जैसे कि अध्यक्ष जी ने भी कहा कि हम तो चाहते हैं गठबंधन हो ताकि ये मलाल ना रह जाए कि भाई गठबंधन होता तो कुछ फायदा मिल लेता। तो आज जनता के सामने, जनता के दरबार में हम भी जाएंगे और बताएंगे कि काम करने वाले सेवादारों की जरूरत है या भ्रष्टाचारियों की जरूरत है, जो यहां तक कि सिर्फ किताबों के पन्ने नहीं पलटते, अपना ईमान धर्म भी पलटते हैं और लगातार पलटते हैं। चाहे वो ram mandir का जिक्र हो, चाहे बच्चों की सौगंध की बात हो, चाहे शीश महल हो, लगातार अपना ईमान धर्म पलटने का काम इन्होंने किया है। और ऐसा शराब का नशा ऐसा है कि केजरीवाल जी को नहीं छोड़ेगा, और उसी शराब के नशे में कि न, नशा कई घर उजाड़ देता है। तो जो आम आदमी पार्टी का शीश महल है और शराब का नशा है, उसने आम आदमी पार्टी का घर तो उजाड़ ही दिया है। और जो सिमटना है वो हम सब जानते हैं कि किस तरीके से ये असंवैधानिक ताकतें सिमट जाएंगी। आज मैं एक और विषय पर, जो दूसरा विषय है उस पर थोड़ा सा कहना चाहती हूँ कि पूरे देश की जो जनता है, आप भली भांति जानते हैं कि संदेश खाली के अंदर जो कुछ चल रहा है उससे वहां की जनता और खास तौर पे महिलाएं जो हैं वो बहुत अधिक मातृशक्ति गुस्से में है और आक्रोश है। और उस आक्रोश का कारण यही है कि एक महिला मुख्यमंत्री के रहते लगातार महिला उत्पीड़न, विमेन ट्रैफिकिंग, खास तौर पे महिला और बच्चों का जिस तरीके से शोषण वहां पर हो रहा है, ऐसे में जो लगातार इस तरीके की अव्यवस्था बना रखी है, उसी के चलते भाजपा की महिला मोर्चा अध्यक्ष वानति श्रीनिवासन जी ने आज एक कॉलेज स्क्वायर से कैंडल मार्च का भी जो है वो निकाली है। और पीछे मकसद एक ही है कि पुलिस का कर्तव्य है कि जो उत्पीड़ित है उसके साथ खड़ी हो और जो उत्पीड़न करने वाला है उसके खिलाफ खड़ी हो। लेकिन जो डीजीपी हैं पश्चिम बंगाल के, वो संदेश खाली में जाके बैठे हैं और वहां पर उत्पीड़न उन्हीं लोगों पर हो रहा है जो कि उत्पीड़न के खिलाफ संघर्ष कर रहे हैं। कुछ बच्चे जिनके टेंथ के बोर्ड के एग्जाम्स हैं उनको उठा लिया गया है, कुछ माताएं बहनें जो वहां बैठी हैं लगातार उनके ऊपर केस पे केस बनाए जा रहे हैं। लेकिन शाहजहां जो कि ममता बनर्जी जी के शासन काल का शाहजहां है, वो बादशाह शाहजहां तो वहीं कहीं कहाँ घूम रहा है किसी को पता नहीं है और उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई है। जैसे पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल ना होकर पता नहीं कौन सी उसकी बपौती है कि वो अपने तरीके से वहां पर शासन को लताड़ सकता है और चल सकता है। 700 से अधिक महिलाओं के खिलाफ कंप्लेंट दर्ज हुई है और एक भी ऐसा दिन नहीं जाता जहां पर महिलाओं के खिलाफ, बच्चों के खिलाफ उत्पीड़न नहीं होता। पिछले 24 घंटे के अंदर एक नाबालिग जनजातीय बच्ची के साथ और एक 27 वर्षीय महिला के साथ बलात्कार हुआ है और ये बच्ची नौवीं कक्षा की छात्रा थी और हत्या की घटना भी हुई है। आप मुझे बताइए कि किसी भी राज्य में जहां पर ममता नाम की मुख्यमंत्री हूं और उनकी ममता शाहजहां और बादशाह जैसे लोगों के प्रति हो, लेकिन जो उत्पीड़ित बालक बालिकाएं और माताएं बहनें हैं उनके प्रति उनकी ममता ना उमड़े, तो ऐसे शासन का क्या ही कहें और क्या होना चाहिए। तो आज आप सबके माध्यम से हम लोग भी आक्रोश प्रकट कर रहे हैं और बताना चाहते हैं कि जहां ममता बनर्जी जैसी मुख्यमंत्री बंगाल की बेटियों के साथ नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ऐसी सब माताओं, बहनें, बच्चियों के साथ है जिनके साथ लगातार उत्पीड़न की व्यवस्था पश्चिम बंगाल की सरकार ने खड़ी कर रखी है। आपके कोई प्रश्न हो तो मैं उत्तर जरूर देना चाहूंगी।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट। कमलेश जी।
तो meenakshi lekhi यहाँ एक प्रेस वार्ता।